हेलो डियर स्टुडेंट्स वेलकम टू मैंगनेट ब्रेंज मैं संचिता जैन आपके एसेस्टी एजुकेटर आज के सेशन में लेके आई हूँ आप सभी के लिए क्लास नाइध स्टुडेंट्स के लिए सामज विज्यान मेतिहास का चैप्टर नमबर फोर जिसका नाम है वन्य समाज और उपनिवेश्वाद और आज हम करने वाले इसका नेक्स टॉपिक टॉपिक का नाम है वनों के नियमन से खेती कैसे प्रभावित हुई जब वनों में कानून लाए गए अधीनियम लाए गए ठीक है वो अधीनियम और कानून अप्लाई करे गए वहां के लोगों पर ठीक है तो उससे खेती कैसे प्रभावित हुई पिछले सेशन में हमने क् कि इन अधीनियम से वन कानूनों के कारण लोगों का जीवन कैसे प्रभावित हुआ अब हम बात करेंगे इन वन कानूनों के कारण खेती कैसे प्रभावित होती है आल राइट चलिए तो शिरू करने से पहले आप सभी इस रिक्वेस्ट है फुली और नाइस कम्प्लीट कोर्स के साथ, जी हाँ, हम आप के लिए कई सारे टॉप कोर्सिस हिंदी और इंग्लिश दौनों मीडियम में प्रुवाइड कराते हैं, सीबेसी बॉर्ड के साथ SAAD, and P Board, UP Board, Bihar Board, Delhi Board और राजस्तान बॉर्ड के सलीवस को कवर कर आया जाता है, काफी सारे स्पेशल कोर्सिस हैं हमारे पास जैसे कि वयदिक मैंस, क्रेश कोर्स और स्पोकर इंगलिश, और इतने सारे courses आपको एक ही single platform पर high quality education के साथ fully organized complete course के साथ एकदम free of cost मिलने वाले हैं Magnet Brains, YouTube के लावा other social media platform जिसे की Facebook, Instagram, Twitter, Telegram, WhatsApp पर भी उपलब्द है आप अमें वहाँ भी follow कर सकते हैं, वहाँ से भी सारी जानकारी प्राप्त कर सकते हैं चलिए तो शिरू करते हैं आज का ये session आपके like और share के साथ चलिए तो वनों के नियमन से खेती पर क्या असर पड़ा इसको जानते हैं ठीक है तो अब देखो इरोपिय अपने वेश्वाद की यहाँ पर बात कहीं गई है यानि कि जब इरोपियों ने भारत पर अपना अधिकार स्थापित कर लिया था तो इरोपियों अपने वेश्वाद का सबसे गहरा प्रभाव किस पर पड़ा सबसे गहरा प्रभाव पड़ा जूम या घुमन्तू खेती की प्रथापर क्योंकि आज हम जानने वाले हैं कि खेती कैसे प्रभावित हुई तो एक खेती का प्रकार होता है जूम क्रशी या घुमन्तू क्रशी अब भई जूम या घुमन्तू क्रशी होती क्या है? जंगल के कुछ पार्ट को नियानी की थोड़े से हिस्से को जला दिया जाता है और जो जलाने के बाद जो राख बच्टी है जो राख मिलती है उसी राख में अलग-अलग पसलों के बीच बो दिये जाते हैं और उसमें फिर जो है खेती करी जाती है और फिर दो वर्ष तक शेत्र में खेती करी जाती है और दो वर्ष के बाद फिर क्या किया जाता है लोग दूसरी जगह चले जाते हैं दूसरी जगह के जंगल के कुछ पाट को जलाते हैं और फिर वहां पर खेती करते हैं ऐसा दो से तीन साल में ये कारिक्राम जो है चलता ही रहता है कि दो से तीन साल में जगह परिवर्तित होती रहती है यानि कि एक जगे से दूसरी जगे से तीसरी जगे ऐसे घूम घूम के खेती करी जाती है जिसको कहा जाता है जूम क्रशी या घुमंतु क्रशी अब यह जंगलों में ही करते थे तो जंगल के जंगल काटे चा रहे थे और दूसरी बात है कि जंगलों में लोगों के प्रवेश की मना ही कर दी आरक्षित्वनों को तो कि भाई आप प्रवेश नहीं कर सकते तो अब बताओ लोग वहां जाके जंगल को जला के पिड़पधों को जला के खेपी कैसे क हो गई समस्या खेती के मामले में तो अब देखना एशिया अफ्रीका वदक्षड अमेरिका के अनेक भागों में यह खेती का एक प्रमप्रागत तरीका है एशिया महादी अफ्रीका महादी वदक्षड अमेरिका के अनेक भागों में यह जून खेती खेती का एक पुराना तर जाता है कैसे जैसे दक्षिडपूर्व एशिया में लादिंग दक्षिडपूर्व एशिया में क्या कहा जाता है लादिंग कहा जाता है या लदांग भी कहा जाता है ठीक है फिर मध्य अमेरिका में मिलपा मध्य अमेरिका में क्या कहा जाता है मिलपा कहा जाता है अफरिका म चितमेन या तावी कहा जाता है और श्री लंका में कहा जाता है चेना ठीक है अलग लगा जगा है इसके अलग अलग नाम होते हैं हिंदुस्तान में घुमंतु खेती के लिए धया अब हिंदुस्तान में क्या कहते हैं घुमंतु खेती के लिए धया पेंदा बेवर नेवर तो अब इस प्रकार की खेती को पहुँच गया खत्रा अब घुमन्तु खेती की प्रक्रिया क्या होती है देखिएगा तो घुमन्तु क्रशी के लिए जंगल के कुछ भागों को बारी-बारी से काटा और जलाया जाता है ठीक है कैसे करी जाती है जूम खेती तो घुमन्तु क्रशी के लिए जंगल के कुछ भागों को बारी-बारी से काटा जाता है जलाया जाता है मौन्सून की पहली बारिश के बाद इस राख में बीज बो दिये जाते है ठीक है जंगल को काटा जो राख मिली तो जैसे ही मानसून की पहली बारिश वी उस राख में वो बीज बो दिये जाते हैं और October, November में फसल काटली जाती है और इन खेतों पर दो साल तक खेती करने के बाद इनहें 12 से 18 साल तक के लिए पर्ती चोड़ दिया जाता है पर्ति यानिकी खाली छोड़ दिया जाता है फिर वहां खेती नहीं करी जाती ठीक है क्यूं क्यूंकि वहां फिर से जंगल पनप जाएगा ठीक है एक बहुत बड़े जंगल का शेत्र है जंगल की कुछ भाग के पेड़ पौधे जलाए उसकी राख में मांसूर आने पर एलएं कि खाली छोड़ना ताकि वहां जंगल होगा है अब जंगल फिर से उगाएगा तो फिर से वहीं खेती की प्रक्रिया वापस गूं के वहीं आ जाएंगे करने के लिए इसलिए से कहा है जूमक्रशी या गुमन्तूक्रशी जिसकी प्रकृशी कुछ इस तरीके से होत हैं यहां से सवाल आते ही हैं तो जूम खेती के क्या प्रभाव हो सकते हैं सुनिएगा तो यूरोपिय वन रक्षकों की नजर में यह तरीका जंगलों के लिए नुकसान देह था उन्होंने महसूस किया कि जहां कुछ सालों के अंदर पर खेती की जा रही हो ऐसी जमीन पर रेलवे के लिए इमारती लकड़ी वाले पेड़े नहीं उगाये जा सकते यानि कि जहां पर जूम खेती करी जा रही है वहां फिर से इमारती लकड़ी वाले पेड़ नहीं उगाये जा सकते एक समस्या यह आई साथी जंगल जलाते समय बाकी बेश कीमती पेड़ों के भी फैलती लपेटों की चपेट में आजाने का खत्रा बना रहता है अब जंगल में कई सारे पेड़ हैं आपने कुछ पेड़ों को जलाया लेकिन उसके आसपास जो पेड़ हैं बेश कीमती पेड़ हैं उनके भी उसाग के चपेट में आजाने का खत्रा बना रहता है जिससे वो बाकी के पेट भी जल सकते हैं बिलकुल फिर गुमन्तो खेती के कारण सरकार के लिए लगान का हिसाब रखना भी मुश्किल था सरकार जो है लगान का हिसाब नहीं रख पा रही थी कि कहां कितना लगान हमें किस से वसूलना है क्योंकि हर बार क्या होता था छेत्र बदल दिया जाता था और हर बार बराबर शित्फल में खेती करी नहीं जाती थी इससे सरकार के लिए लगान यानि की टेक्स वसूलना मंतु खेती पर रोक लगाने का फैसला लिया गया तो उसका रिजल्ट क्या निकला कि अनेक समुदायों को जंगलों में उनके घरों से जब्रन विस्थापित कर दिया कि अब आप जंगल चोटे बड़े विद्रोहों के जर्ये प्रतीरोध भी किया क्या होता है कुछ को अपना पेशा बदलना प्दा क्योंकि आप उप जूम खेतिए नहीं कर सकते थे तो दूसरा पेशा अपनाना पड़ा या दूसरा काम उन्हेरा खोजना पड़ा और कुछ si Berkeley kg जोटए बड़े विद्रोहो भी करें कि भैस आफि erzähdes m McL चीन शारा हैं हमसे मारा जीवन चीना जा रहा है यूँकि जं稷से निवास होता था खाना से मिलता था रोजगार का साधन जंगल था यानि उनका तो जीवन चीन गया तो लोगों ने इसका विरोध भी किया कि हम इन कानूनों का विरोध करते हैं और इस तरीके से आज का ये शेशन भी यहीं पर खतम होता है ठीक है मिलते हैं जल्दी ही अगले टॉपिक के साथ अगले वीडियो में अल्राइट चलिए तो चलते हैं अगर आप हमारे डेली के लाइफ शेशन और रिकॉर्डडिट सेशन से जुनना चाहते हैं सारी चीज़ें उपलब्ध हैं मैंगनेट ब्रीन्स के यूट्यूब चनल, वेब साइट और अप्लिकेशन पर मैंगनेट ब्रीन इंडिया का नंबर वन, 100% प्री ओल्लाइन एजुकेशन प्लेट फॉर्म है इसके अलाव अगर आप e-books औरी नोट्स भी चाहते हैं उसकी लिंक भी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी गई है वहां से आप अवेल कर सकते हैं, सारी चीजन, सारी जानकारी के साथ प्राप कर सकते हैं हमारे पास आपके लिए कई सारे टॉप कोर्सेश हिंदी और इंग्लिस दोनों मी जयम में अबलेवल है CBSE के साथ साथ दिल्ली विहार, UP, MP, राजस्तान बोट के स्लेवर्स को कवर कराया जाता है काफी सारे स्पेशल कोर्सेश हैं, वैदिक मैस, क्रेश कोर्स और स्पोकन इंग्लिश और इतने सारे कोर्सेश आपको एक ही सिंगल प्लेटफॉर्म पर हाई क्वालिटी एज्जुकेशन के साथ फुली औरनाइज कम्प्लीट कोर्स के साथ इदम फ्री आफ कॉस्ट मिलने वाले हैं मैंगनेट ब्रेइंस, यूट्यूब के लावा अधर सोशल मीजा प्रेटफॉर्म जैसे की जुड़े रही है, पढ़ते रही है, खुश ही है, थाइंक यू सू मच्छ